वंदे Purushottam. आलोचना प्रसंग प्रथम खंड के 14 नवंबर सन उन्नीस की वार्तालाप। श्री श्री THAKUR ji दोपहर में खाने पीने के बाद बिछावन पर आकर लेटे हुए हैं और केष्टोदा भट्टाचार्य से कह रहे हैं, मेरी तो धारणा है कि जिस अतिवाहिक सूक्ष्म उपादान को वहन कर स्पर्म शुक्रकीट शरीर की सृष्टि करता है, मृत्यु के बाद भी शायद वह उपादान रह जाता है, नष्ट नहीं होता है एवं उसे ही लिंग शरीर कहा जाता है। वह इतना सूक्ष्म होता है कि आग में भी नहीं जलता है, उसे ही कहते हैं एक्टोप्लाज्मिक बॉडी, अतिवाहिक सत्ता। यदि मनुष्य के क्षेत्र में यह सत्य है तो गाछ, वृक्ष, कपड़े, लत्ते, ईंट, लकड़ी आदि सभी क्षेत्रों में यह बात सत्य हो सकती है। इसलिए मेरी धारणा है कि मृत्यु के बाद भी मनुष्य कपड़े पहन सकते हैं, चाहे तो खा भी सकते हैं। उस अवस्था में चाहे जैसे भी संभव हो, मुझे तो ऐसा ही प्रतीत होता है, झूठ सच नहीं जानता। संध्या के बाद श्री श्री THAKUR ji मातृ मंदिर के पीछे मौलसरी वृक्ष के नीचे बैठे सिथि के भवतारंदा बसु के साथ नाना विषयों में वार्तालाप कर रहे हैं। केष्टोदा और खेपुदा वहां बैठे हुए हैं। श्री श्री ठाकुर ने प्रफुल्ल को एक वाणी पढ़कर सुनाने कहा। संतान के चरित्र गठन के विषय में एक वाणी पढ़कर सुनाई गई। श्री श्री ठाकुर ने समझाते हुए कहा, जैसे बाप अपने गुरुजन को दिखाते हुए बच्चों से कहता है उन्हें प्रणाम करो, पर स्वयं प्रणाम नहीं करता है, यह बहुत बुरा है। स्वयं प्रणाम करने के बाद उससे कहना चाहिए, तभी उसकी बात का प्रभाव पड़ सकता है। इसके बावजूद भी यदि बाप संतान के निकट उसकी माँ की उचित प्रशंसा नहीं करता है या बाप के गुण की चर्चा माँ नहीं करती है, तो इससे खूब क्षति होती है, रिगार्ड श्रद्धा नहीं बढ़ता है। यदि माँ बाप बच्चों के सामने लड़ाई झगड़ा करते हैं तो उसका परिणाम बहुत बुरा होता है। श्री श्री THAKUR ji कहने लगे, ये जो रुपए पैसे देखते हो, इसकी मैं उतनी कीमत नहीं देता हूँ। यदि कोई देता है तो उसे पाकर मैं जो खूब खुश होता हूँ, दरअसल ऐसी बात नहीं है, किंतु जो देता है उसके देने का अर्ज, आग्रह ही उसके लिए मंगलजनक है। यह देखकर ही मुझे अच्छा लगता है। यह बात भी सत्य है कि पाने पर सोचता हूँ पांच लोगों के अभाव को दूर कर सकूंगा। जिसकी जैसी आवश्यकता होगी उसकी पूर्ति उसी प्रकार करूंगा। रुपए के प्रति न मेरा कोई आकर्षण है और न लोभ ही। मेरे लिए आप लोग ही सबसे बड़ी चीज़ हैं। मेरा ऐसा स्वभाव ही है कि यदि कोई बीमार पड़ता है तो सोचता हूँ कि मेरी बहुत बड़ी क्षति हुई है, मन उदास हो जाता है। मनुष्य के साथ मेरा संबंध भी तो उनकी दुख विपत्ति लेकर ही है।
कोई आनंद एवं कृतार्थता का संवाद भी आकर नहीं देता है। दिक्कतों में पड़ने पर ही मेरे निकट आता है। कोई यह प्रार्थना करता है, ठाकुर, मैंने लॉटरी का एक टिकट खरीदा है, पाँच हज़ार से अधिक जितने होंगे सारे रुपए तुम्हारे होंगे। पाँच हज़ार से अधिक एक पैसा भी मैं अपने लिए नहीं रखूँगा। उसे पचास हज़ार रुपये मिल जाएं तो वह फिर दिखाई भी नहीं देगा। उन रुपयों के द्वारा अपने को बर्बाद कर सब कुछ स्वाहा हो जाने के बाद वह मेरे निकट आ खड़ा होगा। किंतु उस समय उसे देखकर मैं यह नहीं कह सकता हूँ, तुमने जैसा कार्य किया है वैसा फल पाया है। उस समय वह बात याद नहीं पड़ती। उसके कष्ट को देखकर व्यथित हो पड़ता हूँ, उसे देखे बिना नहीं रह पाता हूँ, उसकी परिस्थिति को देखकर सब कुछ भुला जाता हूँ। पंद्रह नवंबर सन उन्नीस सौ उनतालीस की एक वार्तालाप है। स्थान पवना सत्संग आश्रम। श्री श्री ठाकुर के आश्रित स्थानीय एक व्यक्ति ने प्रवृत्ति के वशीभूत हो अपना धर्म एवं कृष्टि त्याग कर दूसरे धर्म को ग्रहण करने की बात तय की है। इस संवाद को पाते ही श्री श्री ठाकुर खूब मर्माहत हुए। दोपहर में खाते समय भात की थाली में हाथ लगाकर उठकर चले आए। खा नहीं सके, नींद भी नहीं आई। उस व्यक्ति को उन्होंने बुलवाया और एकांत में उनसे बातें की और समझाते हुए कहा, पुरय माड़ इष्ट कृष्टि वैशिष्ट और पितृपुरुष को अस्वीकार कर जो धर्मांतर ग्रहण करता है वह सत्ता संवर्धना अर्थात धर्म का घोर विरोधी है। कारण इस तरह जिनको ग्रहण किया जाता है उनके प्रति उसके अंदर श्रद्धोच्छल आग्रह तो रहता ही नहीं है, प्रत्युत धर्म के नाम पर अपने अपकर्म को समर्थन करने की प्रवृत्ति प्रलुब्ध प्रेरणा ही प्रबल रहती है, जिससे उनकी एवं प्रेरित की ही अवज्ञा की जाती है। वह व्यक्ति समझकर भी नासमझ बना हुआ है, इसलिए उनका मन बहुत दुखित है। उनके मुखमंडल को देखने की हिम्मत नहीं होती है। 16 नवंबर सन उन्नीस सौ उनतालीस की एक और घटना है। सत्यदा ने कहा, कलकत्ता के एक व्यक्ति श्री श्री ठाकुर के लिए गड़गड़ा के नैचे खरीदने के बहाने बहुत लोगों को धोखा देकर उनकी इष्टवृत्ति के रुपए लेते आए हैं। श्री श्री THAKUR ji बोले, उस ढंग से क्यों लोग देते हैं? जो देते हैं उनका ही दोष है। विश्वास करना अच्छा है किंतु बेवकूफ़ बनना ठीक नहीं है। इष्टवृत्ति के रुपए कहाँ भेजना है मैंने तो स्पष्ट रूप से लिख दिया है। दूसरे की उल्टी बातें क्यों लोग मान लेते हैं? यह बात स्मरण रखो कि सर्वदा इष्टार्घ मेरे यहाँ अर्थात सत्संग फिलांथ्राफी ऑफिस में भेजना होगा। यह बात सभी को जानना चाहिए कि रोशनी जलने पर वहाँ जैसे पतंगे आते हैं उसी प्रकार गिरगिट भी आते हैं। आलोचना प्रसंग प्रथम खंड के पेज संख्या बयालीस, तिरालीस और चौवालीस से। जय गुरु।